सो, दोस्तों आज की जो अपडेट है वन ऑफ your favourite होने वाली है, क्योंकि काफ़ी कमेंट आए थे it is related for sir 10th pass 12th pass government sector के, स्पेशली स्टेनोग्राफर जिसकी आपने बहुत प्रैक्टिस करी है, उससे रिलेटेड आप जॉब लेके आइए। तो आज की जो अपडेट है वहाँ पे तीन प्रोफाइल होने वाली है। द नेम ऑफ कंपनी या ऑर्गेनाइजेशन का जो नेम है it is BARC recruitment 2022, जो कि आपका स्टैंड करता है Bhabha एटॉमिक रिसर्च बोर्ड, और जो कि आपका डिपार्टमेंट गवर्नमेंट ऑफ डिपार्टमेंट जो है एटॉमिक एनर्जी, जो गवर्नमेंट ऑफ डिपार्टमेंट है आपका एटॉमिक एनर्जी है। तो ये क्या इंडिकेट करता है, अगर आप अपनी करियर के स्टार्ट इतनी रेपुटेटेड ऑर्गेनाइजेशन से करते हैं तो आप बहुत छोटे टाइम में बहुत अच्छा मुकाम यहाँ पे ले सकते हैं। So without wastage of time detail discussion ही करेंगे इस वीडियो में, जिससे आप अच्छे से एनालाइज कर पाएँ which one job is better for you. So without wastage of time आप करिए वीडियो को लाइक और चलिए स्टार्ट करते हैं। So welcome back to PSU and government job vacancy result. मैं sachinchauhan आपके लिए लेके आ चुका हूं BARC recruitment 2022 की अपडेट। तो सबसे पहले हम यहाँ पे बेसिक डिस्कशन करते हैं ओवरव्यू का। सो, यहाँ पे आपकी स्टार्ट डेट है 2/7/2022, मींस ऑलमोस्ट आपके फॉर्म स्टार्ट हो चुके हैं and last date is 31 July. You have your enough of time, जल्दी से जल्दी अप्लाई जरूर करिएगा। देन आपकी एप्लीकेशन फीस जस्ट 100 रुपीज़ है। अगर आप S C S T candidate हैं, ओ बी सी हैं, वुमेन कैंडिडेट हैं तो आपके लिए एब्सोल्युटली फ्री होने वाला है। तो यहाँ पे आप अप्लाई करके देख सकते हैं आपका लेवल क्या है। एज लिमिट की बात करें इट इज़ 18 टू 27 और डेफिनेटली गवर्नमेंट सेक्टर की और पीएसयू सेक्टर की जॉब है, तो एज रिलैक्सेशन जो आपको मिलती है यहाँ पे 5 साल, 10 साल, 8 साल, वो भी यहाँ पे आपको मिलेगी। देन आफ्टर आपकी जो पोस्ट है वो सी ग्रुप से बिलोंग करती है, तो आप समझ सकते हैं कि आपकी रेपुटेटेड प्रोफाइल है। और यहाँ पे जो आपकी तीन प्रोफाइल है उसको one by one detail discussion करेंगे। अभी मैं आपको ओवरव्यू दे देता हूँ कौन कौन सी प्रोफाइल है। First one is stenographer, one of your favourite. The second one is related for driver, जिसके अंदर आपका ऑर्डिनरी ग्रेड के ड्राइवर रहेंगे। The third one is work assistant. तीनों अच्छी रेपुटेटेड प्रोफाइल है, डिपेंड करता है कि आप किसके लिए एलिजिबल हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं अपनी पहली प्रोफाइल स्टेनोग्राफर की। तो सबसे पहले बात करते हैं स्टेनोग्राफर की, जहां पे आपकी क्वालिफिकेशन जस्ट 10th पास है। अगर आपने कंप्लीट करी है with the 50% percentage, yes you can apply. Age limit आपकी वही 18 टू 27 है। पे स्केल आपका 25,500 रहेगा, जो मुझे लगता है अच्छी सैलरी एज अ फ्रेश है। मोड ऑफ सिलेक्शन की बात करें, मतलब सिलेक्शन प्रोसीजर, देखो जॉब इन्फॉर्मेशन से देखने से, मेरी वीडियो देखने से जॉब नहीं मिलेगी। जॉब कैसे मिलती है, जो सिलेक्शन प्रोसीजर है उसके अकॉर्डिंग काम करने से। तो उसके अकॉर्डिंग काम करना आपको तब आएगा जब आपको अच्छे से पता होगा जॉब का प्रोसीजर क्या है। तो यहाँ पे सबसे पहले बताया गया है कि आपका 1 घंटे का टेस्ट रहेगा, जो कि आपका ऑब्जेक्टिव रहेगा, जिसमें आपके मेजर टॉपिक्स आने वाले हैं, जो आपको पता ही है, आपका इंग्लिश हो गया, आपका जनरल नॉलेज हो गया, आपका जनरल इंटेलिजेंस हो गया, देन आपका रीजनिंग हो गया, क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड हो गया। मतलब मेजरली आपका 4 सब्जेक्ट से क्वेश्चन पुटअप किए जाएंगे और 1 घंटे का टेस्ट है तो चांसेस आपसे 100 क्वेश्चन पुटअप किए जाएं। यहाँ पे नंबर ऑफ क्वेश्चन कितने होंगे वो डिस्क्राइब नहीं करा गया, बट यहाँ पे आपकी मार्किंग स्कीम डिस्क्राइब करी गई है, जहाँ पे सही आंसर करने पे आपको 3 स्कोर मिलेगा। अगर आप गलत करते हो बाय मिस्टेक तो आपका एक नेगेटिव मार्किंग होगा। तो मेक श्योर आंसर आता है तो ही अप्लाई करिए, अगर आपको आंसर पता है तो ही यहाँ पे आंसर करिए, अदरवाइज क्विट कर दीजिए। नेगेटिव मार्किंग काफ़ी ज़्यादा है और रेस्ट ऑफ द पार्ट आप समझदार हैं ही। अगर आप ये एग्ज़ाम क्लियर कर लेते हैं उसके बाद आपका सेकेंडरी एग्ज़ाम होगा जो बेसिकली आपका स्किल टेस्ट होने वाला है। मतलब यहाँ पे आपको स्टेनोग्राफी करके दिखानी है और अगर आप अच्छे से स्टेनोग्राफी करते हैं और आपने पहले एग्जाम में अच्छा स्कोर किया है तो, तो दोनों के स्कोर कंबाइन होकर यहाँ पे फाइनल डिसीजन और मेरिट लिस्ट लग जाएगी और आपकी ज्वाइनिंग हो जाएगी। बात करते हैं अपनी सेकंड पर्टिकुलर प्रोफाइल की जो कि आपकी निकली है ड्राइवर की, जहाँ पे आप Group”C Non-Gazetted officer रहेंगे। क्वालिफिकेशन की बात करें तो 10th pass जस्ट मांगा गया है। साथ में यहाँ पे आपका वैलिड लाइसेंस आपके पास होना चाहिए। अगर हैवी व्हीकल का है तो डेफिनेटली आपके लिए बहुत हेल्पफुल होने वाला है। लाइट व्हीकल और हैवी दोनों ही यहाँ पे इंक्लूड करे गए। एज लिमिट सेम 18 टू 27 आपकी रहेगी। अगर मोड ऑफ सिलेक्शन की बात करें सेम, तो यहाँ पे आपका 1 घंटे का टेस्ट होगा जिसके अंदर आपके वही कॉमन सब्जेक्ट होंगे प्लस आपके कुछ एक्स्ट्रा सब्जेक्ट भी हैं, जैसे कि आपका इंग्लिश, आपका जनरल नॉलेज, आपका arithmetic, it is related for mathematics, then आपका रहेगा मोटर व्हीकल एक्ट। तो यहाँ पे आप इसे जरूर पढ़ें। मोटर व्हीकल एक्ट के अंदर यही पूछा जाएंगे कौन-कौन से एक्ट है और किस तरीके से वो इंप्लीमेंट किए जाते हैं, तो उसको अच्छे से रीड आउट करें। उसके बाद आपका ड्राइविंग टेस्ट होगा और दोनों ही चीज़ों को कंसिडर करते हुए आपकी फाइनल मेरिट लिस्ट लगेगी और आपकी ज्वाइनिंग हो जाएगी। Now come to the part third and last profile, जो कि आपकी वर्क असिस्टेंट की होने वाली है। अगेन सी लेवल की है, Non-Gazetted ऑफिसर पोस्ट रहेगी आपकी। और यहाँ पे क्वालिफिकेशन आपकी अगेन 10th pass है, तो 10th pass कैंडिडेट तो एक लाइक तो बनता ही है। आपका पे की बात करें, सैलरी की 18,000 रहेगी, एज लिमिट 18 से 27 सेम है। मोड ऑफ सिलेक्शन आपका 1 घंटे का टेस्ट होगा और राइट नाउ यहाँ पे बताया गया है कि कितने क्वेश्चन पुटअप किए जाएंगे, जिसमें आपका 50 मल्टीपल क्वेश्चन रहेंगे 1 घंटे के अंदर, 20 क्वेश्चन आपके मैथमेटिक्स के रहेंगे, 20 क्वेश्चन आपके साइंस के होंगे और आपके 10 क्वेश्चन जनरल अवेयरनेस के होंगे। उसके बाद सेम आपकी मार्किंग स्कीम रहेगी, 3 राइट आंसर के, 1 गलत आंसर का। इसके बाद आप जब ये कंप्लीट करते हैं आपका एक और टेस्ट होगा एडवांस टेस्ट, जिसमें बताया गया है कि आपके 50 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन होंगे। इसमें आपके सब्जेक्ट थोड़े से ज़्यादा इंक्रीज हो जाएंगे। मैथमेटिक्स रहेगा 15 क्वेश्चन, साइंस होंगे 15 क्वेश्चन, जनरल अवेयरनेस होगा आपके 10 क्वेश्चन और बेसिक इंग्लिश के भी आपसे 10 क्वेश्चन पुटअप किए जाएंगे। अब ना आप एक चीज़ का ध्यान रखना, ये सारे जो आपके एग्जाम हो रहे हैं ना वो 10th pass के बेस पे हो रहे हैं, तो आपको डिफिकल्ट क्वेश्चन की प्रैक्टिस नहीं करनी, आपको कौन से क्वेश्चन की प्रैक्टिस करनी है जो इजी क्वेश्चन है। हाँ, वहाँ पे आप अपनी टाइमिंग की प्रैक्टिस जरूर करें, 1 घंटे 50 मिनट है। अब आपको ना एक बड़ा कंसर्न लग रहा होगा, यार इतने सारे एग्जाम होते हैं, इतने सारे यहाँ पे एग्जाम के पैटर्न होते हैं, आप प्रैक्टिस कहाँ से करें, आप अपने मॉक टेस्ट कहाँ पे दें, तो कौन से ऐसे पर्टिकुलर मॉक टेस्ट एप्लीकेशन है जो आपके लिए हेल्पफुल होने वाली है। तो डोंट वरी, उसका आंसर मैं आपको दे दूंगा, पर क्या आप रियल में मॉक टेस्ट देना प्रेफर करेंगे, तो वो चीज़ मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। अगर आप मुझसे कहेंगे यस आपको एक ऐसा एप्लीकेशन चाहिए जो मॉक टेस्ट जहां पे आप दें, आपको आपका रिजल्ट मिले और आपकी अच्छी प्रैक्टिस हो सके, तो वो चीज़ भी मैं आपके लिए ले आऊँगा। बस मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताइएगा। तो दोस्तों ये थी बहुत डिटेल इन्फॉर्मेशन इस पर्टिकुलर जॉब से रिगार्डेड। अगर आप OFFICIAL NOTIFICATION और APPLY LINK चाहते हो वो आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। सो बेस्ट ऑफ लक उन सभी कैंडिडेट के लिए जो इस जॉब के लिए अप्लाई कर रहे हैं। और मैं sachinchauhan आपसे मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट कंटेंट के साथ। जय हिंद।